So hey welcome back to channel. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब सेफ हो। और आज के यहाँ पे हम जो लेक्चर में जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं हम स्केलेटन सिस्टम, जिसके अंदर हम बोन बेसिकली पढ़ रहे होंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ बोन्स के बारे में बात कर रहे होंगे। एंड ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस, मैं पहले यहाँ पे आपको बता दूं, अगर आपने इससे पहले वाले lecture introduction to general anatomy नहीं देखा तो प्लीज़ जाकर उसको देख लो, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। उसको देखना जरूरी जब भी आपको कुछ टर्म्स यहाँ पे समझ में आने वाले हैं आगे आने वाले लेक्चर्स एंड आगे आने वाले लेक्चर्स ऑफ एनाटमी में, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें हैं और ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आई होप कि आपको डेफिनेटली हमारी जो कंटेंट है, क्वालिटी कंटेंट और धांसू कंटेंट पसंद आ रहा हो। इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में फटाफट जाकर फॉलो कर ले और टेलीग्राम को, हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम को जो चैनल है उसको भी जाकर सब्सक्राइब करें, वहीं पे अपडेट्स आते हैं। इसके अगर आपको नोट्स चाहिए तो वही आपको जो पूरा प्रोसीजर है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, वहाँ पे मैंने प्रोसीजर डाल दिया है, आप इसके नोट्स को बड़े आसानी से एक्सेस कर सकते हो। इस वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बोन की बात करने वाले हैं। भाई बोन बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, बोन के अंदर आपको वन थर्ड ऑफ द आपको जो पोर्शन है वो कनेक्टिव टिश्यू होता है बोन के अंदर, और टू थर्ड ऑफ the portion आपका जो होता है वो होता है कैल्शियम सॉल्ट। क्योंकि यहाँ पे स्टार्टिंग जैसे इंट्रोडक्शन है बोन का जो आपको ऑलरेडी पता होना चाहिए। अब क्लासिफिकेशन ऑफ बोन जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्लीज थोड़ा दिमाग अपना खोल के रखना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पे सबसे पहले क्लासिफिकेशन हम करेंगे अकॉर्डिंग टू द शेप. सबसे पहले हम शेप के अकॉर्डिंग यहाँ पे बोन्स को क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपकी शेप्स के अकॉर्डिंग क्या बोन आपकी बोन होंगी, लॉन्ग बोन्स होंगी, है ना। लॉन्ग बोन्स के अंदर बेसिकली क्या आपके की फीचर्स हैं, इसमें आपके टू एंड्स आपको देखने मिले, देखने को मिलेंगे। तो ये बोन है, आपको दो एंड आपको देखने को मिलेंगे और इसको हम कहते हैं एपिफाइसिस। और आपको बीच में देखने को मिलेगा, बीच वाला पोर्शन को देखने को मिलेगा जिसको हम बोलते हैं शाफ्ट, और शाफ्ट को बेसिकली हम डायाफाइसिस बोलते हैं। इसका एक बार आपको डायग्राम दिखाता हूं मैं। तो यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हो, आपको यहाँ पे एंड्स बेसिकली देखने को मिलते हैं, this is known as epiphysis. और यहाँ पे आपका ये जो बीच वाला पोर्शन है ये आपका बेसिकली डायाफाइसिस है, और ये parts of a young long bone है। ये जो डायग्राम है आपका बीडी चौरसिया का है, जो कि मैं बताता हूँ, मेरे जो नोट्स है वो अभी इस वाले general anatomy के बेसिकली इंस्पायर्ड है बीडी चौरसिया से, तो आप उसको बुक साथ में लेके बैठो of handbook of general anatomy, तो आपको बहुत फायदा होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो एपिफाइसिस जो कि यहाँ पे आपके एंड्स को बोलते हैं, और बीच वाला पोर्शन उसको हम डायाफाइसिस बोलते हैं, जो कि शाफ्ट भी होता है, ठीक है। तो बैक टू द टॉपिक, यहाँ पे आपको टू एंड्स देखने को मिलेंगे, एक शाफ्ट देखने को मिलेगा। और बेसिकली लॉन्ग बोन्स के अंदर भी आपको फर्दर क्लासिफिकेशन देखने को मिलती है। सबसे पहले जैसे typical long bone, typical long bone के एग्जांपल आपके ह्यूमरस हो गया, रेडियस हो गया, अल्ना, फीमर, टिबिया, फिब्यूला, ये आपके कुछ एग्जांपल्स हो गए। अभी स्टार्टिंग में आपको याद करने में दिक्कत होगी, बट एज आप आगे एक्सट्रीमिटीज पढ़ते जाओगे, upper limb, lower limb, abdomen, आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से आपको चीज़ें याद होंगी, चाहे वो मसल्स हो, चाहे वो नर्व्स हो, चाहे वो बोन्स हो। मैं वही बोलूँगा, general anatomy में हम कोशिश करते हैं कि सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई है, बट आपको आगे वो आपको उसका बेटर मीनिंग समझ में आगे आएगा जब आप आगे अलग एक्सट्रीमिटीज पे चलोगे, ठीक है। अभी समझ नहीं आएगा इतना, तो अभी बस आप इसको याद कर सकते हो कि लॉन्ग बोन टिपिकल ह्यूमरस हो गया, रेडियस अल्ना हो गया, ये आपके बेसिकली लॉन्ग बोन्स हो गए जो कि आप याद कर सकते हो। पैरों में टीबिया, फिब्यूला हो गया, फीमर हो गया, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे टिपिकल लॉन्ग लॉन्ग बोन के अंदर आपको टू सेकेंडरी एपिफाइसिस आपको बेसिकली देखने को मिलता है। आपके टिपिकल लॉन्ग बोन्स आपके वर्टिकली प्लेस्ड होती है, बट क्लेविकल है हमारा एक्सेप्शन है जो कि हॉरिजॉन्टली यहाँ पे बेसिकली प्लेस्ड होता है और इसमें कोई भी मेडुलरी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती। मिनिएचर लॉन्ग बोन की अगर मैं बात करूँ, इसमें मेटाकार्पस, मेटाटार्सल, फेलेंजेस आपके आ गए, है ना, और इसके अंदर सिर्फ आपको एक ही एपिफाइसिस आपको देखने को मिलता है, ओनली वन एपिफाइसिस, ठीक है। तो यही मैं आपको समझा रहा हूँ। देखो आपको ये याद कैसे होगा, मिनिएचर लॉन्ग बोन से आप याद सकते हो, एम से मिनिएचर, एम से मेटाकार्पस, मेटाटार्सस, फेलेंजेस हो गया, ठीक है, ये आप याद कर सकते हो ऐसे करके, ठीक है। Modified long bone, modified long bone का एक एग्जांपल है क्लेविकल। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जो कि एमसीक्यूज में पूछा जाता है। इसका ये क्यों है, क्योंकि ये एक्सेप्शन क्यों है, हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड है ये बोन, है ना, हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड है आपकी, ये रही आपकी क्लेविकल, आप देख सकते हो, वो डिपेंड करता है ना, ना साइज एंड शेप पर, है ना। और यहाँ पे आ, इसके अंदर कोई भी मेडुलरी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती। मेडुलरी कैविटी वो पार्ट ऑफ द बोन होता है जो कि बेसिकली हॉलो होता है, इसके अंदर बोन मैरो प्रेजेंट होता है। एंड यहाँ पे क्लेविकल एक एक्सेप्शन है, इसके अंदर कोई भी मेडुलरी कैविटी नहीं प्रेजेंट होती। आई होप कि तुम्हें चीज समझ में आ गई होंगी लॉन्ग बोन की। अब चलते हैं हम शॉर्ट बोन्स की तरफ। शॉर्ट बोन्स जो होते हैं यूजुअली क्यूबॉइड इन शेप होता है, क्यूबॉइड होता है। इसका एग्जांपल आपका हो गया टार्सल, कार्पल बोन्स, ये आपके बेसिकली एग्जांपल्स हो गए ऑफ शॉर्ट बोन्स, ठीक है। तुम्हें क्या करना है, अगर तुम इसके बारे में और अच्छे से समझना है, जानना है, तो तुम क्या कर सकते हो, तुम इसके यहाँ पे डायग्राम्स देख सकते हो। तुम डायग्राम्स एक बार देखो, टार्सल, कार्पल, कुछ लॉन्ग बोन्स के आपको यहाँ पे डायग्राम्स देखने को मिल सकते हैं, जैसे आपका ह्यूमरस हो गया, आपका मेटाकार्पल्स हो गए, आपके क्लेविकल हो गए, ये सब आपके एक तरीके से लॉन्ग बोन्स के आपके एग्जाम्पल्स हैं। शॉर्ट बोन्स की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे शॉर्ट बोन्स के एग्जाम्पल आपको स्मॉल बोन्स, जैसे कि आप बोल सकते हो कार्पल बोन्स हो गई, है ना, ये आपके सब आपके, ये आपकी कार्पल बोन्स जिसमें ल्यूनेट, कैपिटेट, ट्राइक्यूट्रल, पीसीफॉर्म, है ना, आपकी स्केफॉइड हो गया, ट्रेपीजियम, ट्रेपीजॉइड, ये सब आपके कार्पल बोन्स हो गए। ये आपकी बेसिकली स्मॉल बोन्स के एग्जाम्पल हैं। जैसे कि यहाँ पे बोलूँ शॉर्ट बोन्स के एग्जाम्पल है टार्सल, कार्पल्स बोन जो होती है, है ना। फ्लैट बोन्स की अगर मैं एग्जाम्पल बताऊँ तो स्टर्नम हो गया, है ना, रिब्स हो गया, स्कैपुला हो गया, है ना, bones of vault of the skull हो गया, ये आपके एग्जाम्पल हो गया फ्लैट बोन्स के एग्जाम्पल्स याद करने तुम्हें। इरेगुलर बोन्स के एग्जाम्पल आपका हिप बोन हो गया, स्फीनॉइड हो गया, first and second cervical vertebra हो गया। और ये जितने भी आपके डायग्राम्स है आपको यहाँ पे गिवन है ऑलरेडी, आप देख सकते हो। देखो फ्लैट बोन्स के एग्जांपल आपके रिब्स एंड स्कैपुला हो गया, आपके यहाँ पे इरेगुलर बोन्स में वर्टिब्रा हो गया, first and second cervical vertebra हो गया। न्यूमेटिक बोन्स है ना, pneumatic bones very very important, इस पे आपका कभी कभी शॉर्ट नोट आ जाता है, आपको पता होना चाहिए। न्यूमेटिक बोन्स क्या होती है, irregular bones which have larger air spaces lined by epithelium, इनके अंदर लार्जर एयर स्पेसेस प्रेजेंट होती है। Pneumatic bones, pneumatic air spaces present होती है इसके अंदर, एंड बेसिकली वो लाइंड होती है आपकी एपिथेलियम से, ठीक है। इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जांपल हो गया आपका मैक्सिला, स्फीनॉइड, एथमॉइड। अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं आपको तो ये रही आपकी एथमॉइड बोन और ये एक, ये आपकी न्यूमैटिक बोन है, क्योंकि यहाँ पे एयर स्पेसेस प्रेजेंट है जो कि लाइंड बाय एपिथेलियम है। इसके और क्या स्पेशल फीचर्स है, यहाँ पे एयर फिल्ड कैविटी, हमने पहला पॉइंट हो गया, लाइट इन वेट होता है, एयर फिल्ड कैविटी है, एयर है तो लाइट तो डेफिनेटली वो न्यूमैटिक बोन है ना। रेजोनेंस ऑफ वॉइस है ना, आपको रेजोनेंस ऑफ वॉइस देखने को इसमें मिलता है। Improve timbre quality of the voice, यहाँ पे बेसिकली ये जो बोन्स होती है यहाँ पे quality of the voice basically यहाँ पे इंप्रूव करती है। Acts as air conditioning chambers, ये एयर है तो एयर कंडीशनिंग चैम्बर्स की तरह भी बेसिकली यहाँ पे ये एक्ट करती है। तो ये कुछ स्पेशल फीचर्स है, कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है न्यूमैटिक बोन्स के। एग्जांपल आपसे कोई पूछे तो एथमॉइड बोन हो गया, स्फीनॉइड बोन हो गया, ठीक है, और मैक्सिला हो गया, ठीक है।
आई होप कि तुम्हें चीज़ समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं हम सेसमॉइड बोन की। हाँ, इस पर हंड्रेड परसेंट आपको शॉर्ट नोट आपको देखने को मिलता है, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ साथ साथ ये भी पता चलूँ कि किस पे शॉर्ट नोट है किस पे नहीं। तो सेसमॉइड बोन्स के क्या क्या इंपॉर्टेंट की फीचर्स हैं। सेसमॉइड बोन के अंदर आपको बेसिकली बोनी नोड्यूल्स देखने को मिलेंगे यहाँ पे, जो कि फाउंड कहाँ होते हैं, एम्बेडेड, एम्बेडेड होते हैं उन tendons of the bone, tendons of the bone के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। इसमें कोई भी मेडुलरी कैविटी नहीं होती, इसमें ना तो कोई पेरियोस्टियम होता और ना कोई हेवर्जियन सिस्टम होता। ये जो पेरियोस्टियम होता है डेंस कनेक्टिव टिश्यू होता है जो कि एनवेलप करता है बोन्स को except at the surfaces of the joints, इसको बोलते हैं पेरियोस्टियम। और सेसमॉइड बोन्स के अंदर कोई भी पेरियोस्टियम नहीं होता, ना तो मेडुलरी कैविटी होती है। मेडुलरी कैविटी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि क्या होती है, और किसमें मेडुलरी कैविटी नहीं होती, क्लेविकल में भी आपको मेडुलरी कैविटी नहीं देखने को मिलती क्लेविकल बोन के अंदर, जो कि लॉन्ग बोन का एग्जाम्पल है, वो भी कौन सी मॉडिफाइड लॉन्ग बोन का, ठीक है। हेवर्जियन सिस्टम एक तरीके का सिस्टम है जो कि हेल्प करता है ब्लड वेसल्स एंड नर्व्स को उनके अंदर से यहाँ पे पास करने में और यहाँ पे सप्लाई करने में ऑस्टियोसाइट्स को। ये काम होता है हेवर्जियन सिस्टम का। तो ना तो यहाँ पे मेडुलरी कैविटी होती, ना तो आपके पेरियोस्टियम होता, ना तो यहाँ पे हेवर्जियन सिस्टम होता है सेसमॉइड बोन्स के अंदर। एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो कि एग्जाम्पल चलो बाद में डिस्कस करेंगे, इसका क्या फंक्शन होता है। रेसिस्ट प्रेशर करता है, प्रेशर को रेसिस्ट करता है, मिनिमाइज फंक्शन मिनिमाइज करने के लिए, to alter the direction of pull of muscle, pull of muscle के डायरेक्शन को ऑल्टर करने के लिए यूज होता है, और to maintain the local circulation, local circulation maintain करने के लिए होता है। ये आपके कुछ यहाँ पे सेसमॉइड बोन्स के कुछ की फीचर्स है। इसके सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आपका पटेला बोन हो गया, और patella in the tendon of quadriceps femoris, ये आप लोअर लिम्ब में बहुत अच्छे चीज से पढ़ोगे ना, ये भी हम जनरल एनाटॉमी याद कर लेते हैं बट ये लोअर लिम्ब में बहुत अच्छे समझ में आएगा। अभी आप इसको याद कर सकते हो कि पटेला यहाँ पे बेसिकली बोन होती है और pisiform bone in the tendon of flexor carpi ulnaris, ये भी आप आगे जाके पढ़ोगे। मैंने बोला जनरल एनाटॉमी में बहुत सारे टर्म्स आएंगे क्योंकि इसमें जनरल चीजें इनके बारे में, मसल्स के बारे में, टेंडन्स के बारे में, जॉइंट्स के बारे में आगे जाके अच्छे से डिटेल में पढ़ रहे होंगे हम हर चीज़, ठीक है। आओ तो मैं सेसमॉइड बोन एक बार दिखा दूँ। पटेला बोन हो गई मेरी, ये है ना, नी जो बोलते हैं ना, नी नी बोन, पटेला बोन हमारी हो गई, ये आपका एग्जाम्पल हो गया और सेसमॉइड बोन, है ना। की फीचर्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए इसके क्या, और, और साथ साथ एक टाइप का और बोन होता है जो कि होते हैं एसेसरी बोन्स, ठीक है। जो एसेसरी बोन्स होती हैं वो हर समय प्रेजेंट नहीं होती बॉडी में, है ना, तो ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। तो ये बेसिकली आपका क्लासिफिकेशन ऑफ बोन्स हो गया अकॉर्डिंग टू द शेप. आओ अब हम बात करने वाले हैं डेवलपमेंट क्लासिफिकेशन के बारे में। डेवलपमेंटल क्लासिफिकेशन क्या है अकॉर्डिंग, मतलब हमें क्लासीफाई करें अगर बोन्स को on the basis of development, तो सबसे पहले जो बोन्स होती है वो मेम्ब्रेनस बोन्स है, कार्टिलेजिनस बोन्स है और मेम्ब्रो कार्टिलेजिनस बोन्स है। ओहो, पहले मेम्ब्रेनस बोन्स हैं तो ऑसिफाई इन द मेम्ब्रेन है, ये ऑसिफिकेशन बेसिकली हो रहा होता है इन द मेम्ब्रेन, ठीक है। मीसेनकाइमल कंडेंसेशन से यहाँ पे बेसिकली डिराइव्ड होते हैं हमारे यहाँ पे membranous bones. Bones of the vault of skull, जैसे फ्रंटल बोन हो गया, पैराइटल बोन हो गया और बेसिकली फेशियल बोन्स हो गई, ये सब आपकी मेम्ब्रेनस बोन्स के अंदर आती है। सबसे इंपॉर्टेंट याद क्या करना है इसमें, मेम्ब्रेन से याद कर लो, ossify in the membrane. Cartilaginous bones हो गया और ossify in the cartilage, ossification होता है इन द cartilage, ठीक है। इसके एग्जांपल क्या हो गया आपका, लॉन्ग बोन्स हो गया, ह्यूमरस, फीमर हो गया या फिर वर्टिब्रल कॉलम हो गया, ठीक है। मेम्ब्रेनो कार्टिलेज दोनों को जोड़ दिया, मेम्ब्रेनो और कार्टिलेज दोनों को जोड़ दिया, मेम्ब्रेनो कार्टिलेज आपका एग्जांपल हो गया, क्लेविकल हो गया, मैंडिबल हो गया, ऑक्सीपिटल, टेम्पोरल, स्फेनॉइड बोन हो गया, ये सब आपके ऑलरेडी आपने क्लेविकल पढ़ा, मैंडिबल आपका जॉयलाइन हो गया, है ना, ऑक्सीपिटल बोन हो गया, टेम्पोरल बोन हो गया, ये सब आपकी टाइप हो गई ऑफ मेम्ब्रेनो कार्टिलेजिनस बोन्स, ठीक है। समझ रहे बात आपको, बेसिकली आपको याद करना ही चीज़ें, आई होप कि तुम समझ रहे होगे।
तीसरी क्लासिफिकेशन रीजनल क्लासिफिकेशन, इसमें दो टाइप के आएंगे, एक्सियल स्केलेटन और अपेंडिकुलर स्केलेटन। एक्सियल स्केलेटन में आपकी कौन कौन सी बेसिकली बोन्स आती है, स्कल आता है, वर्टिब्रल कॉलम आता है और थोरेसिक केज आता है, ठीक है। और अपेंडिकुलर स्केलेटन में क्या आते हैं, बोन्स ऑफ लिम्स आती हैं, limbs upper limb lower limb हो गया ना, pectoral girdle and pelvic girdle आपका बेसिकली आपको देखने को मिलता है अपेंडिकुलर स्केलेटन में, ठीक है। तो एक्सियल में मतलब ऊपर ऊपर वाली सारी चीज़ हो गई, स्कल हो गया, थोरेक्स हो गया, वर्टिब्रल कॉलम हो गया, अपेंडिकुलर नीचे सारी चीज़ हो गई, बोन्स ऑफ लिम्स हो गई, या फिर आपका पेक्टोरल एंड पेल्विक गर्डल हो गया, ठीक है। स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग बात करूँ तो मैक्रोस्कोपिकली और माइक्रोस्कोपिकली डिवाइडेड है। मैक्रोस्कोपिकली बेसिकली आपको दो टाइप की बोन देखने को मिलेंगी, कॉम्पैक्ट बोन और कैंसलस बोन, है ना। कैंसलस बोन्स को मैं स्पॉन्जी बोन भी कहता हूँ। इसके बाद अभी इसी के साथ साथ मैं आपको इसको एक बार, अ, इन दोनों के बीच में डिफरेंस बता दूं कि भाई डिफरेंस क्या है। कॉम्पैक्ट बोन क्या होता है, लोकेशन इन द शाफ्ट में बेसिकली प्रेजेंट होती है, आपको बता दी, शाफ्ट आपको दिखाया भी था मैंने। तो कॉम्पैक्ट बोन आपके शाफ्ट में प्रेजेंट होती है, कैंसलस बोन आपका इन द एपिफाइसिस होती है। एपिफाइसिस बताया था, एंड्स ऑफ द आपके बोन हो गया एपिफाइसिस, वहाँ पे जो बोन्स प्रेजेंट, वहाँ पे जो आपका बोन प्रेजेंट होती है बेसिकली उसकी जो लोकेशन होती है वो होती है कैंसलस बोन। लैमेला क्या होता है, arrange to form the Haversian system. Haversian system मैंने बताया था क्या यूज होता है, तो ये बेसिकली यहाँ पे ये arrange to form a Haversian system होता है और arrange the mesh work, so Haversian systems are not present, मतलब बेसिकली कैंसलस बोन में आपके हैवर्सियन सिस्टम नहीं प्रेजेंट होते। बोन मैरो, यहाँ पे येलो बोन मैरो आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली यहाँ पे ये आफ्टर द प्यूबर्टी फैट यहाँ पे आपका स्टोर करता है, इसलिए येलो है, और ये प्यूबर्टी से पहले आपका रेड होता है, ठीक है। जबकि आपका अगर मैं कैंसलस बोन की बात करूँ तो आपको रेड बोन मैरो देखने को मिलेगा, जो कि आरबीसी प्रोड्यूस करेगा, granular series of WBC and platelets को प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। नेचर क्या है, हार्ड एंड आइवरी लाइक होते हैं, और ये स्पॉन्जी, नामी स्पॉन्जी कैंसलस बोन का, तो ये स्पॉन्जी नेचर हो गया, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे आप कॉम्पैक्ट बोन आपकी ये रही, एंड बेसिकली आपका जो कैंसलस बोन है, स्पॉन्जी बोन आपका एपिफाइसिस में बेसिकली इनका लोकेशन है, ठीक है। और अगर मैं माइक्रोस्कोपिकली बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो बोन्स होंगी वो lamellar bone, woven bone, fibrous, dentine, cement, ये आपकी बेसिकली माइक्रोस्कोपिकली आपकी बात करूँ तो ये होगा, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे लैमेलर बोन के अंदर बात करूँ तो most of the mature human bones जो होती है वो यहाँ पे जो कंपोज होती है ऑफ द लैमेला, है ना, तो thin plates of bony tissue होता है उसको हम लैमेला बोलते हैं, उससे बेसिकली कंपोज होती है। बेसिकली यहाँ पे अलग अलग तरीके से कैंसलस एंड कॉम्पैक्ट बोन यहाँ पे अरेंज होते हैं। वोवन बोन की बात करूँ तो seen in the fetal bone, है ना, fracture repair in the cancer of bone आपके बेसिकली होता है। फाइब्रस बोन की बात करूँ तो यंग फीटल बोन्स में आपको देखने को मिलेंगी यहाँ पे। ये रेप्टाइल्स एंड एम्फीबिया यहाँ पे कॉमन है, है ना, और डेंटाइन एंड सीमेंट जो बोन है आपकी बेसिकली टीथ में यहाँ पे अकर होती है। तो ये आपके कुछ यहाँ पे की इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं यहाँ पे माइक्रोस्कोपिकल अगर मैं क्लासिफिकेशन बात करूँ। अब मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ आपको एडल्ट बोन के बारे में। इसमें अंदर शाफ्ट आपके प्रेजेंट होता है। शाफ्ट बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइडेड है, periosteum, cortex and medullary cavity. आपको मैंने ऑलरेडी बताया था। आपका पेरियोस्टियम क्या होता है, थिक फाइब्रस मेम्ब्रेन जो कि external surface of the bone को बेसिकली कवर कर रहा है, ठीक है। बेसिकली दो टाइप के आपके लेयर से बना होगा, है ना। पहला तो आउटर फाइब्रस लेयर होगी और दूसरा आपका इनर सेलुलर लेयर होगी। आउटर फाइब्रस, दोबारा मेरे साथ रिपीट करो जब याद होगा, आउटर फाइब्रस लेयर और इनर सेलुलर लेयर, ठीक है। इसके अंदर बेसिकली आपकी नर्व सप्लाई से रिच होगा, है ना, rich nerve supply, that's why most sensitive part of the bone आपका पेरियोस्टियम होता है, क्योंकि यहाँ पर रिच नर्व सप्लाई आपकी प्रेजेंट होती है, इसलिए most sensitive part of the bone भी कहलाया जाता है पेरियोस्टियम। सेसमॉइड बोन्स में ये नहीं होता, जो कि हमने वहाँ पे सेसमॉइड बोन के भी आपके कैरेक्टरिस्टिक फीचर में पढ़ा था।
फंक्शन क्या होते हैं? ऑस्टियोजेनिक फंक्शन है, बोन ग्रोथ में हेल्प होता है, बोन रिपेयर में हेल्प होता है और और प्रोटेक्टिव नेचर होता है। तो वही प्रोटेक्शन सारी चीज़ें हो गई, आपका प्रोटेक्शन हो गया, बोन रिपेयर हो गया, बोन की ग्रोथ में हो गया और ऑस्टियोजेनिक बेसिकली यहाँ पे इसका फंक्शन होता है, ठीक है। ये आपकी पेरियोस्टियम से रिलेटेड चीज़ें, आई होप कि तुम्हें समझ में आ गई होंगी। कॉर्टेक्स जो होता है आपको ऑलरेडी पता है कॉम्पैक्ट बोन से बना होता है, जो कि मैंने बताया था कॉम्पैक्ट बोन यहाँ पे बेसिकली शाफ्ट में प्रेजेंट होती है ना। कॉर्टेक्स होता है made up of the compact bone, ठीक है। मेडुलरी कैविटी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो इसको बार बार एक्सप्लेन करने की दोबारा जरूरत है नहीं। और दूसरी बात, शाफ्ट तो आपके साथ होता ही है और उसके साथ साथ जो चीज़ें होती हैं, दूसरा आपके पास होता है two ends of the long आपके bones है ना, दो एंड्स होते हैं। तो आप देख सकते हो ये आपके सारे एक तरीके स्ट्रक्चर हो गए, इसमें आपका पेरियोस्टियम हो गया, कॉर्टेक्स हो गया, मेडुलरी कैविटी हो गया, है ना। बेसिकली ये आपके शाफ्ट के अंदर चीज़ें हो गई और आपके यहाँ पे ये दो पार्ट है जिसमें आपको fibrous capsule, articulating cartilage, cancellous bone भी आपको चीज़ें को देखने को मिल रहा होता है, ठीक है। यंग लॉन्ग बोन की बात करें तो आपके अंदर एपिफाइसिस, एपिफाइसियल प्लेट, मेटाफाइसिस और डायाफाइसिस देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे डायग्राम में भी देख सकते हो, एपिफाइसिस, एपिफाइसियल प्लेट आपको ये देखने को मिल रही है, एपिफाइसिस हो गया, एपिफाइसियल प्लेट हो गई, आपको मेटाफाइसिस देखने को मिलता है, दिस इज द मेटाफाइसिस, और आपको डायाफाइसिस देखने को मिलता है, ये है आपका डायाफाइसिस, ठीक है। तो ये आपकी चीज़ें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए कि यंग लॉन्ग बोन में बस ये आपके एक्स्ट्रा की फीचर्स में आपको मेटाफाइसिस ऐड हो गया, ये जो ये है ये आपके एपिफाइसियल प्लेट है और ये तो आपका एपिफाइसिस है ही, ठीक है। आई होप कि तुम्हें चीज़ें समझ में आ गई हों कि यंग लॉन्ग बोन के क्या पार्ट्स हैं और एडल्ट लॉन्ग बोन के क्या पार्ट्स हैं। तो मैं डायग्राम तुम्हारे bdc के हैंडबुक में दे रखा है, तुम्हें बुक से भी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो तुम्हें जब बुक तो पढ़नी है पर मेरे नोट्स के साथ साथ पढ़ोगे तो फायदे में रहोगे।
तो जब हम बात करने वाले हैं एपीफाइसिस के बारे में, एंड एपीफाइसिस क्या होता है? Ends and tips of the bones which ossify from the secondary centres. अब मैंने आपको ऑलरेडी हमें बताया था कि एपीफाइसिस हमारा end and tips of the bones होता है, जो कि यहाँ पे आपको डायग्राम में मैंने आपको पहले दिखाया था। अब इसके टाइप्स के हम जल्दी से फटाफट से बात कर लेते हैं। ऑन द बेस्ड ऑफ नंबर हो गया और on the based of function हो गया, है ना। Based on function and number की बेसिकली हम यहाँ पे बात करेंगे और दो चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। सबसे पहले नंबर के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूँ तो सिंपल एंड कंपाउंड, ठीक है। सिंपल आपको यहाँ पे एंड ऑफ लॉन्ग bones के अंदर देखने को मिलेगा, डेवलप फ्रॉम मैनी एपीफाइसिस, जो कि बहुत सारी एपीफाइसिस यहाँ पे बनता है, और fuse independently with the shaft. यहाँ पे इंडिपेंडेंटली वो फ्यूज करता है शाफ्ट के साथ। शाफ्ट मैंने आपको बताया था क्या होता है, आपको डायग्राम में भी दिखाया था। ये अगर आप पहले आपके पहले वाली चीजें आप अगर रिमाइंड करते जाओगे तो आप आगे चीजें बहुत आसानी से समझते जाओगे, ठीक है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हो गया फीमर बोन, ठीक है। फीमर बोन एक टाइप की लॉन्ग बोन होती है जो कि आप लोअर लिम्ब के अंदर पढ़ोगे, ठीक है। कंपाउंड आपका एपीफाइसिस की बात करूं तो यहाँ पे आपका एक तरीके से एंड ऑफ लॉन्ग बोन होगा और यहाँ पे यूनाइट करता है टू फॉर्म सिंगल एपीफाइसिस, ठीक है। It unites to form a single epiphysis और ये फ्यूज करता है विद द शाफ्ट अगेन, वो वहाँ पे शाफ्ट के साथ आपका फ्यूज करता है। एंड इसका आपका एग्जाम्पल हो गया ह्यूमरस, तो इसका आपका ह्यूमरस एग्जाम्पल हो गया जो कि आप अपर लिम्ब की बोन है और आप वहां पे पढ़ रहे होगे, ठीक है। तो ये आपके सिंपल एंड कंपाउंड के अंदर बेसिकली यहाँ पे डिवाइडेड है। अब हम बात करने वाले हैं फंक्शन के बेसिस पे। फंक्शन के बेसिस पे सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन के बेसिस पे क्लासिफिकेशन है। यहाँ पे आपको एक, दो, तीन, चार और पांच टाइप की देखने को मिलती है। प्रेशर एपिफाइसिस, ट्रैक्शन, एटाविस्टिक, एबरेंट और कंपाउंड।
दिख रहा हो आपको, अगर छोटा दिख रहा हो तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, तो आप मेरे आप जो मैं बोल रहा हूँ उससे आप चीज़ों को समझ सकते हो। बाकी आप बुक लेके भी बैठो और आपको नोट्स तो मिल ही जाएंगे, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है, तो बस आप ध्यान से सुन के बैठो, ठीक है। सबसे पहले pressure epiphysis. Pressure epiphysis joint formation में हेल्प करता है, याद रखना है प्रेशर, तो ये जॉइंट फॉर्मेशन में हेल्प करेगा, और अगर जॉइंट फॉर्मेशन में हेल्प करेगा तो जॉइंट आपका बेसिकली यहाँ पे वेट ट्रांसमिशन में भी आपका प्रेशर एपिफाइसिस हेल्प कर रहा होगा। तो प्रेशर एपिफाइसिस आपका वेट ट्रांसमिशन में और जॉइंट फॉर्मेशन में हेल्प करेगा। इसका बहुत important example head of humerus हो गया, लोअर एंड ऑफ रेडियस हो गया, मतलब हेड ऑफ ह्यूमरस और लोअर एंड ऑफ रेडियस। तो ये आप जब मैं अभी आप जब आपको बोन्स कैसे लग रहे होंगे, नाम अजीब अजीब से कैसे याद करूँ, है ना, अभी आप जितनी बार इसको पढ़ सकते हो उतनी बार पढ़ो, पर अगर आप अपर लिम्ब वाली यूनिट में आओगे ना तो फिर आपको ये बहुत यूज टू चीज़ें हो जाएंगी। तो ये आगे आने वाली वीडियोस में आपको समझ में आएगा अच्छे से, सच बताऊँ तो। अभी जनरल बस ऐसी है कि आपको बस टर्म्स पता होनी चाहिए प्रेशर एपिफाइसिस का क्या काम है, ट्रैक्शन क्या होता है, ये सब, ठीक है। ट्रैक्शन एपिफाइसिस क्या होता है, ये जो होता है ये बेसिकली अटैचमेंट प्रोवाइड करता है टू वन और मोर टेंडन्स। टेंडन्स के अटैचमेंट के लिए ट्रैक्शन एपिफाइसिस का काम होता है। और ये अगर मैं बात करूं ऑसिफिकेशन इसका बाद में होता है as compare to the pressure epiphysis. ना तो ये वेट ट्रांस ना तो ये वेट ट्रांसमिशन में हेल्प करता, ना ये जॉइंट फॉर्मेशन में हेल्प करता, जैसे हमारा प्रेशर एपिफाइसिस करता था। इसका एग्जाम्पल आपका होगा ट्रोकेंटर ऑफ फीमर और ट्यूबरकुलस ऑफ ह्यूमरस। अगेन ये चीज़ें आपको जब आप स्पेसिफिक bones पढ़ रहे होगे, वाइवा के लिए स्पेसिफिक पढ़ रहे होगे, तो मैं आपको वहाँ भी एक्सप्लेन करूंगा चीज़ों को कि कौन सा पार्ट किस बोन का क्या है, उसकी क्या आपकी मसल अटैचमेंट है, वो सारी चीज़ें मैं आपको एनाटमी वगैरह इसका आपको हर चीज़ का मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो वो आने वाली वीडियोस में अगेन मैंने बोला, यहाँ पे आप याद रख सकते हो टी से ट्रैक्शन, टी से ट्रोकेंटर और ट्यूबरकुलस, तो आप इस तरीके से याद कर सकते हो। एटाविस्टिक एपिफाइसिस क्या हो गया, फाइलोजेनेटिकली इंडिपेंडेंट बोन में आपको ये देखने को मिलेगा। कभी कभी ये यहाँ पे फ्यूज करता है विद अदर बोन, किस मेन पर्पस के लिए, for the purpose of nutrition. तो एटाविस्टिक आपका एपिफाइसिस यहाँ पे आप याद रखो कि फाइलोजेनेटिकली इंडिपेंडेंट बोन, और यहाँ पे अगर ये फ्यूजन होगा किसी बोन के साथ तो वो सिर्फ न्यूट्रिशन के पर्पस के लिए होगा। इसका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आपका कोराकॉइड प्रोसेस ऑफ स्कैपुला हो गया और, और आपका हो गया और ट्राइगोनम ऑफ टेलस। एक एग्जाम्पल याद रहे बहुत अच्छा है, और अगर आपको बस टर्म ही याद भी, अभी सिर्फ हम जनरल है तो जितनी बार आप बस आप मन में आप उसको उतार सको, जितनी बार रीड कर सको उतना फायदा है। अगला आप, आप अगला आपका एपिफाइसिस हुआ aberrant epiphysis. Aberrant epiphysis not always present, it is not always present, इसलिए इसका बारे में थोड़ा कम ही पूछा जाता है। और यहाँ आपका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हो गया epiphysis at the head of first metacarpal and at the base of other metacarpus, और दूसरे मेटाकार्पस के बेस पे हो गया या फिर, फिर आपके फर्स्ट मेटाकार्पल के हेड पे हो गया। तो ये कुछ आपके एग्जाम्पल्स हैं एपिफाइसिस से रिलेटेड। और लास्ट में कंपाउंड एपिफाइसिस है जो कि सम bones में आपका प्रेजेंट होगा, two to three smaller epiphysis जो कि ज्वाइंट करते हैं फॉर्म अ कंपाउंड एपिफाइसिस, दो तीन स्मॉल एपिफाइसिस मिलकर कंपाउंड एपिफाइसिस बनाएंगे। तो I hope कि तुम्हें ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और ये एपिफाइसिस वाला टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है general anatomy के बेसिस और general anatomy को लेकर ही, तो प्लीज़ आप इसको बुक से भी अच्छे से पढ़ना, जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करी कौन किसका क्या काम होता है, शॉर्ट फॉर्म में नोट्स में लिखा भी हुआ है, तो ये आप यहाँ से भी पढ़ सकते हो और आपको bdc भी साथ साथ अगर पढ़ रहे हो तो वो तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। यहाँ पे आपको डायग्राम दे रखा है सारे टाइप्स ऑफ एपिफाइसिस का, एटाविस्टिक, प्रेशर, ट्रैक्शन, और आपको यहाँ पे सारे इस टाइप के एपिफाइसिस के यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है। जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया वो आपको इस डायग्राम में भी मिल जाएंगे। बाकी स्पेसिफिक आप इमेज भी देखना चाहो किसी की जाके देख सकते हो, बट मेरा मतलब मेन क्या यहाँ पे कहना है, अभी हमें सिर्फ आप अभी सिर्फ रट सकते हो इन चीज़ों को, क्योंकि अभी आपको पता नहीं है, आपके आपने इनके बारे में इतना पढ़ा नहीं है। वो आने वाली वीडियोस में, आने वाले जब हम एक्सट्रीमिटीज़ पढ़ेंगे आपको जब ज़्यादा अच्छी समझ में आएगा, मैं वही कह सकता हूँ बस, है ना। अभी स्टार्टिंग में बड़ा क्लियर जाता है कि ये चीज़ समझ में नहीं आई, कोरोकोइड प्रोसेस क्या होता है, ट्यूबरकुलस ट्रोकेंटर क्या होता है, ये सब आप आगे पढ़ोगे, ठीक है। एकदम से सारी चीज़ें नहीं मन में रख सकते, जितना भी कर सकते हो उतना रखने की कोशिश करो। अब हम बात करने वाले very very important topic of general anatomy और bones के अंदर सबसे धमाकेदार और धांसू topic, that is blood supply of long bone. इससे 101% क्वेश्चन आता ही आता है, तो इसको प्लीज करना ही करना है, चाहे कुछ मत करो, ये तो करना है, blood supply of long bone. ये बेसिकली bdc की पेजेस है, नहीं मैंने स्पेसिफिकली खुद से हाईलाइट करी थी और कुछ मैंने एक्स्ट्रा चीजें जो लिख रखी थी अपनी बुक में, मैंने वही यहाँ पे फोटो लगाने की कोशिश करी, जिससे तुम भी अपनी बुक में ये चीज मार्क आउट कर सको और यहाँ से भी तुम नोट से भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं ब्लड सप्लाई की बात करूँ तो आर्टीरियल सप्लाई में तुम्हें यंग लॉन्ग बोन सबसे पहले तुम्हें देखने को मिलेगी। अगर मैं आर्टीरियल सप्लाई की बात करूँ ऑफ यंग लॉन्ग bones, और यहाँ पे आपका कुछ स्पेसिफिक आर्टरीज हैं जो कि यहाँ पे सप्लाई करती है इनको। सबसे पहली आर्टरी आती है आपकी न्यूट्रिएंट आर्टरी और सबसे इंपॉर्टेंट है, और आप देख सकते हो arterial supply of long bone, ये डायग्राम है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इसको मार्क कर लेना अपनी बुक्स में। ये डायग्राम आपको डेफिनेटली बना के आना है अगर arterial supply of long bone पे क्वेश्चन आता है तो, ठीक है। तो यहाँ पे न्यूट्रिएंट आर्टरी जो होती है, यहाँ पे ये देखो ये रही न्यूट्रिएंट आर्टरी मार्क्ड आउट है। इन्होंने बताया कि जो न्यूट्रिएंट आर्टरी होती है वो यहाँ पे अंदर बोन के एंटर करती है, मतलब शाफ्ट के अंदर एंटर करती है थ्रू द न्यूट्रिएंट फोरामेन। ये न्यूट्रिएंट फोरामेन होता है, इसके थ्रू यहाँ पे ये आपकी न्यूट्रिएंट आर्टरी एंटर करती है शाफ्ट के अंदर। ये कॉर्टेक्स के अंदर यहाँ पे ट्रेवल करती है और यहाँ पे जाके यहाँ पे डिवाइड होती है असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ब्रांचेस के अंदर, असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ब्रांचेस के अंदर, जो कि यहाँ पे आगे जाके हेयर पिन आपको लूप देखने को मिल सकता है। यहाँ पे हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाते हैं, hair pin bends of end arteries at metaphysis before the epiphyseal fusion. आपको यहाँ पे हेयर पिन बेंड्स देखने को मिलेंगे लास्ट के अंदर, जो कि लास्ट में जाके एक पॉइंट पे जाके हेयर पिन बेंड्स बना लेते हैं। आपको यहाँ पे भी दे रखा है, यहाँ पे मार्कआउट कर रखी है चीजें, है ना। ये आपकी हेयर पिन बेंड्स का फॉर्मेशन करती है न्यूट्रिएंट आर्टरी। ईच ब्रांच जो होती है फिर वो डिवाइड करती है अदर स्मॉल पैरेलल चैनल्स के अंदर, और लास्ट में ये एनास्टोमोसिस होती है इसका एपिफाइजियल, मेटाफाइजियल और पेरियोस्टियल आर्टरीज के साथ। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात की जो न्यूट्रिएंट आर्टरी होती है वो किस किस जगह को सप्लाई करती है। It supplies the medullary cavity, the inner two third of the cortex और मेटाफाइसिस। ये बहुत तीन इंपॉर्टेंट चीजें जो कि आपको याद ही करनी है कि मेडुलरी कैविटी को, inner two third of the cortex को और मेटाफाइसिस को सप्लाई करती है। अब यहाँ पे ग्रोइंग एंड के बारे में बात करी गई है, देख सकते हो अब ये ग्रोइंग एंड हो गया कि ग्रोइंग एंड अगर मैं अपर लिम्ब की बात करूं तो वो आपका upper end of the humerus होता है, upper end of the humerus होता है, और लोअर एंड होता है आपका यहाँ पे रेडियस का। तो ये आपके ग्रोइंग एंड्स है जो कि आपको याद करने हैं। और लोअर लिम्ब की बात करूं तो लोअर एंड ऑफ फीमर होगा और अपर एंड ऑफ टीबिया होगा, ये आपको याद करना है। यहाँ पे लॉन्ग बोन कैसे ग्रो करती है, उसके एंड कौन से हैं ग्रोइंग वाले, कैसे याद कर सकते हो। देखो अपर एंड ऑफ ह्यूमरस हुआ है ना, अपर एंड ऑफ ह्यूमरस हुआ और लोअर एंड ऑफ रेडियस हुआ, ठीक है। अगर लोअर लिम्ब की बात करूं तो अब जैसे लोअर एंड यहाँ पे लोअर एंड ऑफ रेडियस पे छोड़ा है ना अपर लिम्ब वाले को, तो यहाँ पे लोअर लिम्ब को फिर लोअर एंड से उठाओ। यहाँ पे लोअर एंड था, यहाँ से छोड़ा था अपर लिम्ब को, तो लोअर लिम्ब में लोअर एंड ऑफ ह्यूमरस से उठाया और उल्टा कर दो अपर एंड ऑफ टिबिया, ठीक है, ऐसे आप अभी ये अभी फिलहाल ऐसे याद कर सकते हो, अगर करना हो तो, पर दोबारा हल्के से इस वाले पार्ट को देख लो, समझ में आ जाएगा मैं कैसे याद कराना चाह रहा हूँ। बाकी इन बोन्स के बारे में आप आगे extremities upper limb lower limb ही पढ़ोगे। और हमेशा याद रखना जो न्यूट्रिएंट फोरामेन होता है वो हमेशा ग्रोइंग एंड के ऑपोजिट ही डायरेक्ट करता है। It is directed away from the growing end of the bone. जो ग्रोइंग एंड ऑफ द बोन आपको बता दिया अपर लिम्ब में कौन सा होता है, लोअर लिम्ब में कौन सा होता है, तो जो न्यूट्रिएंट फोरामेन है हमेशा ग्रोइंग एंड से ऑपोजिट ही डायरेक्ट करेगा। तो स्पेसिफिक बोन्स के बारे में यहाँ पे हम बात कर रहे होंगे, वहाँ पे आपको पता लग जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आपको डायरेक्ट डायरेक्शन के लिए एक जिंगल भी दे रखा है। ग्रोइंग एंड के अकॉर्डिंग यहाँ पे to the elbow I go और from the knee I flee, knee से मैं ऊपर आती हूँ। तो यहाँ पे एक जिंगल दे रखा है, जिंगल को पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, बहुत ही प्यारा सा जिंगल दे रखा है, इससे आपको सब समझ में आ जाएगा। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात एक्स्ट्रा लिख रखी है यहाँ पे अपने नोट्स के अंदर कि before the entry of nutrient foramen जो न्यूट्रिएंट आर्टरी होती है उसका यहाँ पे जिगजैग के अंदर आपको देखने को मिलेगी। मतलब अगर यहाँ पे मूवमेंट होगा ना बोन का तो कभी भी वहाँ पे उसको डैमेज नहीं होगा, क्योंकि जिगजैग नेचर उसका टॉर्चर्स होता है वो, है ना, टॉर्चर्स मतलब जिगजैग होता है। तो इसलिए अगर आपका मूव, अगर आपको कभी मूवमेंट हो रहा होगा बोन के अंदर तो यहाँ पे डैमेज नहीं होगा कभी उस आर्टरी को। कभी कभी इन्फेक्शन हो जाता है ब्लड के अंदर तो स्मॉल एम्बोलाई का फॉर्मेशन हो जाता है और ये कभी कभी ब्लॉक कर देती है न्यूट्रिएंट आर्टरी को at the site of hair pin bend. यहाँ पे जो हेयर पिन बैंड बन रहे हैं, अगर यहाँ पे यहाँ पे ब्लॉकेज हो गया न्यूट्रिएंट आर्टरी का तो यहाँ पे आपको ऑस्टियोमाइलाइटिस नाम की यहाँ पे डिजीज हो जाएगी। तो ये एक यहाँ पे डिजीज के बारे में ही बोला गया और इससे कभी कभी क्वेश्चन आता है। ठीक है, ये जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीजें मैंने लिख रखी है, पता है क्या, ये सब वही चीजें है पता है जो मुझे यहाँ पे समझ में अच्छा टीबिया के बारे में पता लग गया, कुछ फीवर के बारे में। अभी सब आपको बहुत आपको अच्छा लगेगा रट रहे हो, बट जब आप आगे lower limb extremities upper limb abdomen सब पढ़ोगे ना तो आपको ये ऐसे हो जाएगा, ये सब बहुत कॉमन चीज है। तो अभी ज़्यादा दिमाग मत मारो, जितना बता रहा हूँ उतना करना है बस। ठीक है, सिमिलरली पेरियोस्टियल आर्टरीज जो होती है जो कि रेमिफाई होती है बीनीथ द पेरियोस्टियम और यहाँ पे वॉक्समैन कैनाल के अंदर एंटर करती है। ये आपको हर चीज़ का पता है, सारी आर्टरीज का एक चीज़ याद रखती है, किस किस चीज़ों को सप्लाई करती है। ये outer one third of the cortex को सप्लाई करती है। सिमिलरली मैंने आप न्यूट्रिएंट आर्टरी किसको सप्लाई करती है, तीन चीज़ों को बताओ कमेंट बॉक्स में दोबारा से, है ना। जो बेसिकली एपिफाइजियल आर्टरीज होती है वो ड्राइव करती है from para articular vascular arcade. Para articular vascular arcade joint, तो बेसिकली यहाँ पे जॉइंट के चारों ओर आपके एक वैस्कुलर नेटवर्क होता है, वहां से आपको एपिफाइजियल आर्टरीज आपको देखने को मिलेंगी, तो वहां से बेसिकली आती है। यहाँ पे बहुत सारे आपको वैस्कुलर फोरामेन, आपको बहुत सारे यहाँ पे वैस्कुलर फोरामेन देखने को मिलते हैं और यहाँ पे बहुत सारे वैस्कुलर फोरामेन में से सिर्फ कुछ ही ऐसे होते हैं जहाँ पे आपको एपिफाइजियल या मेटाफाइजियल आर्टरीज आपको देखने को मिलेंगी, बट कुछ और ज़्यादातर क्या होते हैं बेसिकली वीनस एग्जिट्स के लिए होते हैं, आर्टरीज के लिए होते हैं, वो वीनस एग्जिट्स के लिए होते हैं। और यहाँ पे जो ये number and size of the these foramens है, जो हमने वैस्कुलर फोरामेन्स की बात करें, यही एक तरीके से डिपिक्ट करता है कि कितनी वैस्कुलरिटी है आपके दो बोन्स, आपके दो ends of the long bone के अंदर। ठीक है, तो ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं कुछ एपिफाइजियल आर्टरी से रिलेटेड। हमेशा ब्लड सप्लाई आएगा तो सारी चीज़ें आपको लिखनी है। ठीक है, मेटाफाइजियल आर्टरी की बात करूँ, they are derived from neighbouring systemic vessels. तो जो मेटाफाइजियल आर्टरीज होती है वो साथ वाले जो सिस्टमिक वेसल्स है उनसे यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे डायरेक्टेड होती है, मतलब यहाँ पे ड्राइव्ड होती है, और they pass directly into the metaphysis. तो मेटाफाइजियल आर्टरी जो नाम है तो मतलब वहीं से याद रख लो कि it directly pass into the metaphysis. Metaphyseal artery तो मेटाफाइसिस में सीधा आपकी चीजें डायरेक्ट करेंगी। तो ये कुछ बातें हैं आई होप कि तुम्हें समझ में आ गया होगा। ये आपकी आर्टीरियल सप्लाई है, तो आपको पता होनी चाहिए सारी आर्टरीज के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट आर्टरी जो मैंने आपको बता दिया, इसका डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता ही होना चाहिए। और जब भी आप इसको बना के आओगे पेपर में तो आपको मार्क्स मिलेंगे, डेफिनेटली मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे चीज़ लिख रखी है कि अगर मिनिएचर लॉन्ग बोन्स की बात करूँ, जैसे मेटा मिनिएचर, अभी लॉन्ग बोन्स के बारे में सारे आपको क्लासिफिकेशन बताया, तो जो मिनिएचर लॉन्ग बोन्स होती है, जैसे उसमें एग्जाम्पल मेटाकार्पल्स है, इसके अंदर जो इन्फेक्शन होता है, ये जो आपका इन्फेक्शन होता है यहाँ पे मिडिल ऑफ द शाफ्ट से बिगिन होता है। जैसे बाकी मेटाफेसिस के थ्रू, मतलब मेटाफेसिस के स्टार्ट से आप, बाकियों में मेटाफेसिस से बिगिन होता है, बट यहाँ आपके मिनिएचर लॉन्ग बोन्स में shaft, middle of the shaft से यहाँ पे इन्फेक्शन यहाँ पे स्टार्ट होता है। क्यों, इसका रीजन क्या है? क्योंकि यहाँ पे मिनिएचर लॉन्ग बोन्स में जैसी न्यूट्रिएंट आर्टरी हमारी मेडुलरी कैविटी के अंदर आती है, वो तुरंत वो तुरंत यहाँ पे ब्रेकअप हो जाती है, प्लेक्सिस फॉर्मेशन कर देती है वहाँ पे, है ना, into a plexus, breakup into a plexus, क्योंकि वो काफी कम जगह है, इसीलिए यहाँ पे ये इन्फेक्शन जो होता है वो मिडिल ऑफ द शाफ्ट से स्टार्ट होता है in miniature long bones as compare to the metaphysis, ठीक है। तो यहाँ पे लॉ ऑफ ऑसिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपके जो सेकेंडरी सेंटर्स होते हैं ऑफ ऑसिफिकेशन, जो आपको सबसे पहले दिखेंगे, विच अपीयर फर्स्ट, वो यूनाइट, उनका जो यूनाइट होगा, वो जो यूनाइट होंगे वो सबसे आखिरी में होंगे। तो सबसे पहले जो दिखा वो सबसे आखिरी में यूनाइट होगा। तो बस यही चीज आपके लॉ ऑफ सेकंड, आपके बेसिकली लॉ ऑफ ऑसिफिकेशन कहती है। और ये बस आप डेफिनेशन डायरेक्टली याद कर सकते हो कि सेकेंडरी सेंटर्स जो होते हैं ऑसिफिकेशन, प्राइमरी सेकेंडरी दो टाइप के सेंटर्स होते हैं। तो जो सेकेंडरी सेंटर्स ऑफ ऑसिफिकेशन होते हैं, जो सबसे पहले अपीयर होंगे वो आपके सबसे लास्ट में यूनाइट होंगे। तो इसका जो एक्सेप्शन है वो आपका लोअर एंड ऑफ फिब्यूला है, ये इस लॉ ऑफ ऑसिफिकेशन को फॉलो नहीं करता। तो जो एक्सेप्शन वाली चीज़ है तो वो पूछी जाती है, तो कभी कोई लॉ ऑफ ऑसिफिकेशन पूछे ये डेफिनेशन, ये डेफिनेशन लिख के बता देना एक्सेप्शन क्या है। अब फाइनली आपका यहाँ पे डेवलपमेंटल ऑसिफिकेशन है, जो कि आपके दो टाइप के ऑसिफिकेशन होता है, इंट्रामेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन और कार्टिलेजिनियस या फिर एंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन, ठीक है। ऑसिफिकेशन का मतलब क्या होता है? It is a formation of bone, ठीक है। तो ये आपको ऑसिफिकेशन का मतलब है, यहीं से आपकी लॉ ऑफ ऑसिफिकेशन आती है कि जो सेकेंडरी सेंटर्स ऑफ ऑसिफिकेशन होते हैं, जो सबसे पहले अपीयर होते हैं वो सबसे आखिरी में यूनाइट होते हैं। तो सबसे पहले दिखा वो सबसे आखिरी में यूनाइट हुआ, इसका एक्सेप्शन आपका होगा लोअर एंड ऑफ फिब्यूला। तो ये आपसे कभी कभी पूछ लेते हैं। इंट्रामेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन क्या होता है? Replacement of mesodermal models into bones. यहाँ पे आपका मीसोडर्मल की जो मॉडल्स होते हैं वो यहाँ पे बोन्स में रिप्लेस हो जाते हैं। ये आपका होता है इंट्रामेम्ब्रेनस। तो मेम्ब्रेनस से मीसोडर्मल याद रखना, इसलिए जो आपके यहाँ पे रिप्लेसमेंट हो रहा होता है मीसोडर्मल मॉडल्स का इनटू बोन्स, ठीक है। जबकि दूसरी बात करूं कार्टिलेजिनियस या फिर एंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन की, तो यहाँ से वही नाम से पता लग रहा है कि यहाँ पे रिप्लेसमेंट हो रहा है कार्टिलेजिनस मॉडल इनटू बोन्स। यहाँ पे कार्टिलेजिनस के मॉडल्स को बोन में रिप्लेसमेंट हो रहा है। This is known as cartile cartilaginous या फिर एंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन। इसके बहुत इसके बहुत प्यारे प्यारे स्टेप्स दे रखे हैं, ये सारे स्टेप्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ग्यारह के ग्यारह स्टेप्स, वैसे ये मैंने ज्यादा ही दे रखे हैं बुक से आपको, बट अगर ये ग्यारह स्टेप्स पढ़ लोगे तो अगर कभी भी क्वेश्चन आता है कार्टिलेज कार्टिलेजिनियस या फिर एंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन पे, तो भी ये लिख के आना, तुम्हें बहुत प्यार से नंबर मिलेंगे। जितने इसमें याद नहीं उतने लिखना, बीच में कोई पॉइंट उड़ाना चाहो उड़ा सकते हो, बट बेसिक स्टेप्स तो यही है कि सबसे पहले bone is laid down, hyaline cartilage model होता है जो कि सप्लाई जो सराउंडेड होता है बाय पेरिकॉन्ड्रियम, अपने मसल में पड़ा होगा। तो सबसे पहले बोन आपके यहाँ पे लेट डाउन हुई, यहाँ पे हाइलिन कार्टिलेज मॉडल है जो कि सराउंडेड बाय पेरिकॉन्ड्रियम, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, हाइपरट्रॉफी हुई ऑफ सेंटर या फिर mid region, hypertrophy increase in the size आपका हो गया, यहाँ पे सेंटर और मिड रीजन में हुआ और यहाँ से आपकी प्राइमरी ऑसिफिकेशन स्टार्ट हो गई, ठीक है, प्राइमरी ऑसिफिकेशन सेंटर स्टार्ट। फिर आपके यहाँ पे न्यूट्रिएंट आर्टरी आई जो कि जिसने पेनिट्रेट किया पेरिकॉन्ड्रियम को और वहाँ पे स्टिमुलेट किया osteoblast of that region. Osteoblast जो सेल्स है जो कि यहाँ पे बोन सेल्स में बेसिकली बोन के जो सेल्स होते हैं ऑस्टियोब्लास्ट कहते हैं उन्हें, ठीक है, जो बेसिकली ऑस्टियोब्लास्ट बोन से रिलेटेड जो सेल्स होते हैं। फिर यहाँ पे ऑस्टियोब्लास्ट ने क्या किया, form periosteal collar, collar periosteal collar का फॉर्मेशन किया by vascularisation of the perichondrium. और यहाँ पे पेरिकॉन्ड्रियम की चीजें चल रही है, यहाँ पे पेरिकॉन्ड्रियम को हमने पहले न्यूट्रिएंट आर्टरी अंदर गई, उसका वहाँ पे वैस्कुलराइजेशन हुआ, मतलब हमें ब्लड सप्लाई स्टार्ट हुई, तो वैस्कुलराइजेशन हुआ जिससे यहाँ पे पेरियोस्टियल कॉलर का फॉर्मेशन हुआ। ये सब ऑस्टियोब्लास्ट का काम है, ठीक है। अब expansion of primary ossification centre हुआ टुवर्ड्स द एंड्स। अब एंड्स की तरफ यहाँ प्राइमरी ऑसिफिकेशन सेंटर्स गए, क्योंकि यहाँ पे आपके सेकंड स्टेप में जब हाइपरट्रॉफी हो रही थी प्राइमरी ऑसिफिकेशन सेंटर स्टार्ट हो गया था। अब फिफ्थ आपके पॉइंट में एक्सपेंशन हो रहा है प्राइमरी ऑसिफिकेशन सेंटर का टुवर्ड्स द एंड। अब एंड पे पहुंच गए, invasion of the internal cavities by periosteal bud. यहाँ पे इन्वेजन हुआ इंटरनल कैविटीज का बाय पेरियोस्टियल बड। यहाँ पे पेरियोस्टियल, यहाँ पे बड देखने को मिला, पेरियोस्टियल कॉलर देखने को मिला, पहले कॉलर, अब यहाँ पे बड यहाँ पे आपका फॉर्मेशन हुआ जिसने यहाँ पे फॉर्मेशन ऑफ स्पॉन्जी बोन किया। स्पॉन्जी और कॉम्पैक्ट बोन आप, आपको मैंने ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ। तो यहाँ पे स्पॉन्जी बोन का फॉर्मेशन हुआ, स्पॉन्जी बोन का फॉर्मेशन हुआ। फिर आपका मेडुलरी कैविटी फॉर्म्ड हुई by the breakdown of spongy bone. अब स्पॉन्जी बोन जब ब्रेक हुई तो फिर मेडुलरी कैविटी बन गई, वो जो कि मैंने आपको पहले बताया था। अब यहाँ पे दस shaft is replaced by compact bone and medullary cavity. अब आपने यहाँ पे देखा कि जैसी मेडुलरी कैविटी बनी स्पॉन्जी बोन के ब्रेक से, तो यहाँ पे आपको जो शाफ्ट है वो कॉम्पैक्ट बोन और मेडुलरी कैविटी रिप्लेस हो गया, ठीक है, क्योंकि स्पॉन्जी बोन से टूट गई तो मेडुलरी कैविटी बनी है, तो आपको जो शाफ्ट है वो compact bone and medullary cavity यहाँ पे रिप्लेस हो चीज हो गई है, ठीक है। अब यहाँ पे सेकेंडरी स्ट्रक्चर डेवलप्ड आपका होता है एंड पे, और फिर epiphyseal cartilage separating epiphysis from diaphysis. अब एपिफाइजियल cartilage बीच में आई जिसने सेपरेट कर दिया एपिफाइसिस को डायाफाइसिस से, and articular cartilage at each end of the bone are cartilage. तो एपिफाइजियल cartilage आई और उसने सेपरेट कर दिया एपिफाइसिस को फ्रॉम डायाफाइसिस, जो कि मैंने आपको बोन के डायग्राम में भी दिखाया था सारे पार्ट्स में। और यहाँ पे जो आर्टिकुलर cartilage बनती है आपके हर एक एंड पे, वो आपकी cartilage, वो आपकी cartilage, वो आपकी यहाँ पे कार्टिलेजिनियस इन नेचर होती है। तो वो तो नाम भी लिखा हुआ है कि आर्टिकुलर cartilage, तो मतलब वो कार्टिलेजिनियस है इन नेचर। और आखिरी point, when epiphyseal plate closes growth stops. जैसी आपकी एपिफाइजियल क्लिप, जैसी आपकी एपिफाइजियल प्लेट क्लोज हो गई, बंद हो गई, आपकी ग्रोथ वहीं बंद हो जाएगी। तो ये ग्यारह स्टेप है। इसमें अगर आपको कुछ लगता है कुछ चीज़ें आपको नहीं पल्ले पड़ी, कुछ आपको नहीं समझ में आई, तो कोई दिक्कत नहीं है, आगे आने वाले आप टॉपिक्स में उन्हें और अच्छे से समझोगे। मैंने वही कहा general anatomy ऐसी है कि बस अभी आप बेसिक बेसिक चीज़ें समझ लो, बाकी आपकी जो मेन चीज़ें हैं वो आपको आगे आने वाले आपके एक्सट्रीमिटीज़ में आपको समझ में आएंगी। इसलिए मैं चाहता हूँ कि जो चीज़ नहीं आ रही अभी उसको याद, उसको रटने की कोशिश करो प्रॉपर। मैं बोलना चाहूँ अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई, बट आगे आपको ये समझ में आ जाएंगी। और एनाटॉमी ऐसी चीज़ है कि आपको पढ़ना तो है ही साथ साथ, बट आपको रटना और याद तो करना ही है, वरना समझने का कोई फायदा नहीं आपको जो अगर चीज़ याद ही नहीं है, ठीक है। तो उसका अगर आपको कोई एग्जाम्पल याद नहीं, कोई स्टेप याद नहीं है, तो फिर आपको चाहे कितने समझ में आए तो वो आपको नंबर नहीं मिलेंगे उस चीज़ के। तो ये कुछ ग्यारह स्टेप्स है जो कि आपको याद करने होंगे आपके एंडोकॉन्ड्रिया एंडोकॉन्ड्रियल या फिर कार्टिलेजिनस ऑसिफिकेशन के अंदर। आई होप कि तुम्हें ये चीज़ समझ में आ गई होगी गाइज, एंड मजा आया होगा तुम्हें इस टॉपिक के अंदर। अब यहाँ पे लास्ट टॉपिक की बात कर लेते हैं cartilage की। जो cartilage होता है कनेक्टिव टिश्यू होता है made up of cells and fibres. Cells के अंदर कॉन्ड्रोसाइट्स होंगे जो कि कॉन्ड्रोसाइट्स प्राइमरी सेल्स होते हैं फॉर cartilage, एंड फाइबर्स आपके कोलेजन येलो इलास्टिक फाइबर्स हो गए। अब यहाँ पे कंपेरिजन और एक डिफरेंस आता है बोन और cartilage के बीच में, बहुत बार पूछा जाता है। बोन आपकी हार्ड इन नेचर होती है, cartilage आपकी फर्म होती है, हम सबको पता है। मैट्रिक्स हैज इनफ्लेक्सिबल मटेरियल है ना, जिसको हम ऑसिन कहते हैं। बोन आपकी फ्लेक्सिबल कहाँ होती है, जबकि cartilage, cartilage के अंदर कॉन्ड्रोइटिन होता है, इसलिए वहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी आपको मिल जाती है। तो ये तो मन में आप सोच सकते हो बोन भाई फ्लेक्सिबल कहाँ, पर cartilage फ्लेक्सिबल होती है। Matrix possesses calcium salt, bone के अंदर कैल्शियम तो कहते हैं कैल्शियम की कमी है बोन के रिस्पेक्ट में बोलते हैं ना, तो इसलिए बोन के अंदर कैल्शियम सॉल्ट होता है, जबकि कैल्शियम सॉल्ट cartilage में कहीं कुछ ऐसा कुछ है ही नहीं ताल्लुक, तो आपके, आपके cartilage में कैल्शियम सॉल्ट प्रेजेंट नहीं होते। आपके बोन के अंदर रिच नर्व सप्लाई होती है, it is vascular in nature. Vascularity मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। ऐसी सेम नर्व सप्लाई भी बहुत अच्छी होती है बोन की। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ आपकी cartilage की, तो इसमें ना तो कोई नर्व सप्लाई होती ना तो कोई वैस्कुलर सप्लाई होती, इसलिए it is avascular in nature, कोई भी वैस्कुलर सप्लाई नहीं है। Bone marrow is present, bone marrow, bone नाम ही इस चीज़ का है तो बोन मैरो, तो बोन आ रहा है तो मतलब बोन मैरो होता है बोन के अंदर, और बोन मैरो एब्सेंट होता है cartilage के अंदर। बहुत ही बेसिक बात है। यहाँ पे इसकी जो ग्रोथ होती है ओनली बाय सरफेस डिपोजिशन होती है, सरफेस डिपोजिशन के थ्रू यहाँ पे इसकी ग्रोथ हो रही होती है, इसको बोलता हूँ एपोजिशन। जबकि cartilage के अंदर दो अलग आपको दोनों टाइप की ग्रोथ देखने को मिलेंगी, और एपोजिशनल भी और इंटरस्टिशियल भी, मतलब फ्रॉम विद इन, अंदर से भी आपकी ग्रोथ आपको देखने को मिल रही है cartilage के अंदर। बहुत प्यारा डिफरेंस है, आई होप कि तुम्हें समझ में आ गया होगा। तीन टाइप की cartilage होंगी, हाइलाइन cartilage, फाइब्रो cartilage और इलास्टिक cartilage. ये जो आपकी पूरा टेबल है ये हंड्रेड परसेंट इससे बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। सेम गोज फॉर डायग्राम, ये डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तुम्हें पता होना चाहिए। जैसे कि हाइलाइन, फाइब्रो और इलास्टिक, ये तो भाई बचपन में पढ़ा है तो इसको एक बार तुम खुद ही देखना, बहुत ही बेसिक सी चीज़ है। हाइलाइन cartilage आपकी कहाँ प्रेजेंट होंगी, आपकी in the articular cartilage of long bones या एपिफाइजल प्लेट में होगी, थायराइड में, ट्रैकिया में, ब्रोंकाई। मैंने ऐसी ऐसी चीज़ें हाईलाइट करी जो कि याद आसा, आसानी से हो जाए। थायराइड, ट्रैकिया, टीटिया हो गया, ब्रोंकाई हो गया, फिर आपका लॉन्ग बोन्स क्या आर्टिकुलर cartilage में हो गया। इसका कलर क्या रहता है, ब्लूइश वाइट रहता है, है ना। ये शाइनी ट्रांसल्यूसेंट होती है, very thin, having same refractive index at matrix, matrix के जैसे ही सेम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है इसका, याद रखना, ठीक है। फ्लेक्सिबल होती है, पेरिकॉन्ड्रियम इसमें प्रेजेंट होता है, सेल्स इसमें मैक्सिमम होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम भी देख सकते हो हाइलाइन cartilage का। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हो नेस्ट ऑफ कॉन्ड्रोसाइट्स होता है, this is a nest of chondrocytes, nest सा बना होता है, ठीक है। इसका जो टेरिटोरियल मैट्रिक्स होता है वो डार्क होता है, और अगर इनर टेरिटोरियल मैट्रिक्स की बात करूँ तो वो लाइट कलर का होगा, वो लाइट कलर का होगा, जो कि अंदर वाला आपका डार्क होगा, ठीक है। और आपको नेस्ट ऑफ कॉन्ड्रोसाइट्स देखने को मिलेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये, बाकी डायग्राम तो आप खुद याद कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। सिमिलरली अगर मैं बात करूँ फाइब्रो cartilage की, वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, इंटरवर्टिब्रल डिस्क में, सिम्फाइसिस प्यूबिक, प्यूबिक सिम्फाइसिस में हो गया, टीएमजे जॉइंट में हो गया, है ना। ये आपके यहाँ पे फाइब्रो cartilage के एग्जाम्पल है। ये व्हाइट कलर का होता है, अपीयरेंस इसका ओपेक होता है, यहाँ पे न्यूमरस व्हाइट फाइबर्स देखने को मिलेंगे, है ना। ये मोर फर्म स्ट्रॉन्गेस्ट होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, मोर फर्म स्ट्रॉन्गेस्ट, स्ट्रॉन्गर होता है अगर मैं हाइलाइन के कंपेयर में बात करूँ। पेरिकॉन्ड्रियम इसमें एब्सेंट होता है।
इसी बस यही है जिसमें एब्सेंट होता है, बाकी दोनों प्रेजेंट होता है, ठीक है। और ये इसके सेल्स होते हैं मिनिमम होते हैं जो कि स्क्वीज्ड होते हैं बिटवीन द फाइबर्स। तो ये आपके कुछ आपको डिफरेंसेस लिख के देखने पड़ेंगे, तो बहुत बिल्कुल बच्चे नर्सरी वाला काम आपको दे रहा हूँ। Elastic cartilage, elastic cartilage pinna में हो गया, ईयर पिन्ना में हो गया, एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस में हो गया, यूस्टेचियन ट्यूब में हो गया, ये सारी आपके ईयर से रिलेटेड सारी चीज़ें हो गई, एपिग्लॉटिस हो गया, ठीक है। ये आपका येलो इन नेचर होता है, ओपेक होता है, येलो है तो आपको इसमें न्यूमरस येलो फाइबर्स ही देखने को मिलेंगे। और ये मोस्ट फ्लेक्सिबल होता है, most flexible is elastic elastic, elasticity से पता लग रहा है बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल यही होगा। पेरिकॉन्ड्रियम इसमें प्रेजेंट होता है, बस बीच वाले में नहीं होता फाइबरों में, बाकी सब में होता है। और इसमें आपके मॉडरेट सेल्स आपको देखने को मिलेंगे, डायग्राम्स आपको देखने को मिल रहे हैं, आपको ऑलरेडी सब बता चुका हूँ। इसे देखो नो पेरिकॉन्ड्रियम, आपके फाइब्रो कार्टिलेज में कोई भी पेरिकॉन्ड्रियम नहीं होता। और जो इसमें कॉन्ड्रोसाइट्स होते हैं इनका ट्रांसवर्स फैशन होता है, देख सकते हो हॉरिजॉन्टल फैशन, इनका हॉरिजॉन्टल फैशन, ये आपको डायग्राम में bdc में दिख जाएगा, इनका हॉरिजॉन्टल फैशन है, देख सकते हो हॉरिजॉन्टल फैशन, इनका बंडल ऑफ कोलेजन फाइबर्स आपको देखने को मिलेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और इसमें पेरिकॉन्ड्रियम नहीं होती। जबकि लास्ट में बात करूँ इलास्टिक कार्टिलेज की, तो ये आपके देख सकते हो इलास्टिक फाइबर्स देखने को मिल रहे हैं। और ये जो कॉन्ड्रोसाइट्स हैं ये सिंगल या फिर डबल आपको नेचर में देखने को मिलेंगे। बाकी आपको दोनों लेयर ऑफ पेरिकॉन्ड्रियम देखने को मिलेगी, फाइब्रस एंड सेलुलर। सिमिलरली आप फर्स्ट में भी देखो फाइब्रस लेयर ऑफ पेरिकॉन्ड्रियम और सेलुलर लेयर ऑफ पेरिकॉन्ड्रियम, ठीक है। तो ये कुछ आपकी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी आपके कार्टिलेज से रिलेटेड। बस आपको ये डिफरेंसेस आ जाता है कभी बोनो कार्टिलेज के बीच में और टाइप्स ऑफ कार्टिलेज के बीच में डिफरेंस आ जाता है तीनों टाइप के, बस यही है कार्टिलेज में। आई होप कि तुम्हें क्लासिफिकेशन ऑफ bones और कार्टिलेज दोनों चीजें समझ में आ गई हो अच्छे से। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सच बता रहा हूँ। और अगला जो टॉपिक है वो तो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो है जॉइंट से रिलेटेड। तो कार्टिक तो यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ जॉइंट्स, प्लीज उस वीडियो को देखना ना भूलें गाइस। इस सीरीज को आप प्यार दो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों में शेयर करो गाइस। और इसकी पूरी प्लेलिस्ट ऑलरेडी आपको प्लेलिस्ट वाले सेक्शन मिल जाएगी, अपने दोस्तों में शेयर करें। ये मैं बहुत आपको बहुत मेहनत से बना रहा हूँ आपके लिए कंटेंट, एंड आई थिंक इतना quality content, high quality content with high quality notes ऐसा कहीं भी आपको Youtube पे नहीं मिला अभी तक MBBS के लिए। तो ये आपका मैं बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ। तो गाइस आपको उसको बस सपोर्ट करना है, अपने दोस्तों में शेयर, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके नोट्स अगर आपको एक्सेस करने हैं, पूरे जो प्रोसीजर लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और पूरा प्रोसीजर का जो पूरा कैसे आप इन नोट्स को एक्सेस कर सकते हो वो सब डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके चेकआउट करें। आई होप कि गाइस आपको वीडियो पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक stay blessed, good bye, bye bye.